तो आज के इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ G20 क्या है, कब से कब तक ये लगने वाला है, कहाँ पर लगेगा, मेट्रो स्टेशन वगैरह बंद होंगे या फिर नहीं होंगे, public transport में कितना रेस्ट्रिक्शन है, सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। अभी आपके पास बहुत सारे न्यूज़ आ रहे हैं कि बिल्कुल लॉकडाउन की तरह सिचुएशन होने वाला है, आप बाहर नहीं निकल पाओगे, तो ये फेक न्यूज़ है, इससे बचो। इसके लिए मैंने तीन चार क्वेश्चन आपके लिए बनाया है, तो फटाफट उसको स्टार्ट करते हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन है when and where G20 meeting 2023 will be held, मतलब कहाँ पर लगने जा रहा है। तो G20 जो होने जा रहा है वो है New Delhi पे होने जा रहा है, कब से, नाइन्थ एंड टेंथ। तो वैसे जो मेन है वो नाइन्थ एंड टेंथ को होने वाला है। तो अब सेकंड क्वेश्चन के ऊपर बात कर लेते हैं, will there be a lockdown like situation during the G20 summit, मतलब कि जब G20 summit होगा क्या बिल्कुल लॉकडाउन जैसा सिचुएशन बन जाएगा? तो इसका सिंपल आंसर है no. There will be only certain restriction on traffic movement, public transport service और बहुत सी जगह Delhi Municipal Council इस सब में आपको रेस्ट्रिक्शन देखने को मिलेगा। और National Highway 48 में भी आपको शॉर्ट टाइम ड्यूरेशन के लिए रेस्ट्रिक्शन देखने को मिलेगा। अब थर्ड क्वेश्चन के ऊपर बात कर लेते हैं कि when will restriction start and end, मतलब कि कब स्टार्ट होगा और कब एंड होगा। तो इसका आंसर है the restriction will start from September 7 midnight till September 10 2023, मतलब कि September 7 Midnight को स्टार्ट हो जाएगा और September 10 तक ये फुल नाइट और फुल डे ये रहने वाला है। तो अब फोर्थ क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं, will public transport be available during the restriction. तो ये सबसे मेन दिक्कत है, ठीक है, इसके ऊपर काफ़ी फेक न्यूज़ बन रहा है, तो इसको मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि Metro services जो है वो बिल्कुल खुली रहेगी, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। कौन सा मेट्रो स्टेशन नहीं चलेगा, वो है Supreme Court का जो मेट्रो स्टेशन है वो बंद रहेगा, जब तक G20 summit चलेगा तब तक ही ये बंद रहेगा, ना आप G20 पे उतर पाओगे ना ही आप चढ़ पाओगे। तो यह बात आपको ध्यान रखना है। बाकी आपको मेट्रो स्टेशन हर जगह खुला रहेगा। और आपको सिटी बस के बारे में जानना है, नो टैक्सी मतलब कि टैक्सीज वगैरह, ऑटो रिक्शा, बॉर्डर के ऊपर बात करने के लिए एक काम करता हूँ मैं आपको जो ये आंसर है एक काम करता हूँ ट्रांसलेट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर आपको मैं अच्छे से बताता हूँ। तो मैं क्रोम ओपन कर लिया है मैंने, उसके बाद सिंपल मैंने जो कॉपी कर रखा था उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो पेस्ट कर दिया, आप पेस्ट करते ही आपके सामने हिंदी में आपको ऑप्शन मिल गया, आप रीड भी कर सकते हो। तो सिंपल मैं इसको जूम कर देता हूँ, तो जूम करते ही आपको फटाफट रीड करके बता देता हूँ। G20 summit के दौरान सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन को छोड़कर सभी स्टेशन पर निर्बाध रहेगी। मतलब कि क्या, जैसे पहले कि आपको मैंने बताया, सुप्रीम कोर्ट को छोड़कर बाकी सारे जो मेट्रो है वो खुला रहेंगे। कब से कब तक, 8 सितंबर से 10 सितंबर तक, ठीक है।
जो सिटी बसें होगी रिंग रोड से आगे दिल्ली की सीमाओं और सड़क नेटवर्क पर चलेगी, उन्हें दिल्ली से बाहर जाने की इजाज़त नहीं होगी। हालांकि नई दिल्ली क्षेत्र में सिटी बस सेवा उपलब्ध नहीं होगी। ये भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जो बाहर जाने की बसें वगैरह है उनको न बाहर जाने की न आने की इजाज़त होगी। 8 सितंबर सुबह 5 बजे से 10 सितंबर रात 11:59 तक किसी भी टैक्सी और ऑटो रिक्शा को नई दिल्ली में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अगर आप दिल्ली से नोएडा या फिर गुड़गांव या फिर बाहर आप जॉब करते हो तो आपके पास एक वैलिड आईडी होना ज़रूरत है। जब आपको पुलिस पूछेगी तो आपको आईडी दिखाकर आप बाहर जा सकते हो। और भी कुछ सवाल आपसे पूछ सकते हैं जो कि आपको डॉक्यूमेंट दिखा के आप बाहर जा सकती हो। तो बस यही कुछ आपके साथ शेयर करना था। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना इस वीडियो को। ऐसे वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब कर रख लेना। मैं सोच रहा था कि काफ़ी फेक न्यूज़ चल रहा है तो आपको मैं बता दूं। तो आई होप कि this information is helpful to you. Bye bye and have a good day.